Delhi's my home. सारे रंग हैं सारे संग हैं सलामत रहे तू रोशन रहे है सबकी दुआ दिल्ली।
दिल्ली, दिल वालों की दिल्ली, मस्तानों की दिल्ली, रंगों की दिल्ली, उमंगों की दिल्ली, जहाँ हमें नाचने गाने के लिए कुछ खास मौके की जरूरत नहीं होती है। और जब बात चल ही रही है म्यूजिक और मौज मस्ती की, तो एक ही नाम सबकी जुबान पर आता है। दुनिया भर में लोग उनके गानों की वाहवाही करते हैं। ये हैं पंजाब की शान और दिल वालों की दिलदार Daler Mehndi साहब। दलेर जी, Dilli Dil Se पे आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और बहुत अच्छा लगा आपसे मिलके इतने दिनों बाद।
मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे thank you, बहुत बहुत thank you.
अब शुरुआत करते हैं, बहुत सारी चीजें आपसे हमें पूछनी है।
जी जी।
आपका ओरिजिनल नाम क्या था?
बचपन में तो माँ बाप जो चाहते थे डाकू दलेर सिंह रखा हुआ, डाकू दलेर सिंह।
डाकू दलेर सिंह। That's interesting.
सो मेरे भाई मेरे से बड़े हैं अमरजीत जी, वो कहते हैं यार एक तन्ने एक नाम देना चाहना है।
जी
मैंने बताओ। बोलते तेरा नाम मैं सोच रहा हूँ कि Daler Mehndi रख दीजिए। मैंने कहा ठीक है ट्राई कर लेते हैं, Daler Mehndi रख लेते। और वो Daler Mehndi इतना बड़ा नाम हो जाएगा ये सोचा ही नहीं था। बट ये मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि बहुत अच्छा नाम मुझे मिला और उसको लोगों ने पसंद किया।
एग्जैक्ट। आपके संगीत से, आपके गानों से तो सभी हमारे देश में वाकिफ हैं, लेकिन शायद ये बहुत कम लोग जानते हैं कि आपने अपनी तालीम ट्रेडिशनल पंजाबी म्यूजिक में ली है।
जी जी जी
मतलब आपने इसकी प्रॉपर तालीम ली है। इसके बारे में कुछ बताइए।
जी। घर में बहुत म्यूज़िक था और म्यूज़िक मेरे मेरे नाना की साइड पे भी मतलब सत्रह अठारह पीढ़ियों से म्यूज़िक है।
उफ,
मेरे जितने भी रिश्तेदार हैं सब सारे तकरीबन म्यूजिशियन हैं, बहुत पुराने पुराने हैं और बड़ी देर से चले आ रहे हैं।
सब म्यूजिशियन।
तो हमारे फादर साहब कीर्तन करते थे तख्त श्री पटना साहब में।
वाह।
बचपन में वो सुनने को मिला घर में। और फिर जब मैं चौदह साल की उम्र का था तब तब हम लोग गोरखपुर गए, मेरे उस्ताद राहत अली खान साहब, फिर उनसे गाना सीखा।
हम्म
तो उनकी बदौलत मुझे पटियाला घराना मिला क्योंकि वो उस्ताद बड़े गुलाम अली खान साहब के शागिर्द थे।
जी।
पिता की तरफ से मुझे बनारस घराना मिल गया और ग्वालियर घराना मिल गया क्योंकि सारी गायकी एक एक बहुत अच्छा मिश्रण था जो मैंने बचपन में सुना।
बिल्कुल। और फिर आपने अपना म्यूजिकल करियर जो है
फिर फिर जो म्यूज़िक कर रहे हैं तो मैं सब जगह गज़लें गाता था। तो मैं जिस भी म्यूज़िक कंपनी में जाता था तो लोग मुझे कहते थे अच्छा आप जगजीत सिंह से या छोटे गुलाम अली से ज़्यादा अच्छा गा लोगे आप, यहाँ इतने लोग गा रहे हैं, आप गज़ल तो सुनते भी नहीं थे, सुनते भी नहीं ना, सुन तो लो मेरी गज़ल, नहीं सुनते थे।
आप जगह कैसे बनाओगे? अच्छा,
गोल्डन मेलोडीज नाम की कंपनी थी, उनसे मुलाकात हुई और वो कहते हैं कि आजकल पंजाबी बहुत थोड़ा चल रहा है और आप पंजाबी गाना गाओ।
चल रहा है।
तो मैंने फिर ट्राई किया। लुटिया गया मैं यारो लुटिया गया, पट्टिया गया मैं यारो पट्टिया गया, ओ सारे पिंड विच मच गई दुहाई ओए, एक कुड़ी पटाखा ओ जरा हंस के हासा, ऐसा ही गाना तो गाया, तो वहाँ से मेरी शुरुआत हुई।
हम्म। हम्म।
और मुझे याद है दिल्ली में ही, वेस्ट दिल्ली में पहला एक परफॉर्मेंस थी, तो पब्लिक बहुत नाराज़ हुई, नीचे दो तीन सौ लोग थे, कहते हो यार थल्ले उतारो इसको, उतार दो, सुनना ही नहीं है।
क्योंकि आप खड़े होके गाना गा रहे हो।
तो मुझे बहुत महसूस हुआ और मैं नीचे उतर आया, मैंने चलो कोई बात नहीं। फिर मैंने अपना म्यूज़िक ग्रुप शुरू किया।
हम्म।
और आप जितनी मिक्सिंग आप सुनते हैं इंडिया में, आप गाने जैसे अब चुरा लिया है तुमने जो दिल को, नजर नहीं चुराना सन, ओ गुड़ नाल इश्क मिठा, इसको तकदीर कहे या किस्मत का लेखा, हम जो अचानक मिले बाहों में चले आओ, हमसे सनम क्या पर्दा।
हम्म हम्म। हम्म। सब उसी सुर सरगम से, हाँ।
तो ये मिक्सिंग मैंने ऐसे शुरू की बनानी।
हम्म।
ये हुई ऐसे कि मैं एक संक्षेप में जल्दी बताता हूँ कि एक शो था, कोई बेदी नाम की लेडी थी, उन्हें मुझे इतनी सारी कैसेट्स दे दी उठा के, अब इनको सुनो, एक महीने बाद प्रोग्राम है, सारे गाने हमको चाहिए।
ज़रूर। हाँ।
अरे ये कैसे होगा कि इतने गाने और तीन घंटे में तो ये तो पता नहीं कितना प्रोग्राम दे दिया। फिर मैंने कहा कि मेरे पास ये एक अंदर ऊपर वाले ने कला दी है कि मैं गाने एक राग में मिक्स कर लेता हूँ, तो मैं वो सारे गाने लिए।
आपने लिख के सारे उनको दे दिए जो उनको गाने चाहिए थे,
मैंने तीन घंटे में जितनी उन्हें कैसेटें दी थी वो सारे के सारे अंतरे स्थाइयाँ करके, तब फिर लोगों में नोटिस हुआ कि, कि Daler Mehndi Daler Mehndi है।
सारे सुना दिए। ओह my God. तो कि Daler Mehndi आ गए हैं और ये क्या कर सकते हैं। ये आपने बताया कि आपने इतने तरह तरह के म्यूजिक घरानों से सीख ली और फिर अपना एक नया स्टाइल इवॉल्व किया, लेकिन इन सब में से आपका मनपसंद गायकी का स्टाइल कौन सा है जो आपको बिल्कुल ऐसा लगता था कि आप यही करना चाहते हैं?
जी। जी। बहुत बहुत अच्छा जो स्टाइल लगता था वो कि तू ही बतला मेरी यादों को भुलाने वाले, मैं तेरी याद को इस दिल से भुलाऊं कैसे।
उफ, बहुत खूबसूरत Daler ji, this is beautiful. जब आपका स्टाइल आ गया तो फिर आपने इसको बस दिल में ही कैद करके रख लिया।
मैंने इसको फिर जैसे बहुत तरीके से यूज किया, जैसे कि ओ ਗੱਡੇ ਤੇ ਨਾ ਚੜ੍ਹਦੀ ਗੱਡੀ ਰੇ ਤੇ ਨਾ ਚੜ੍ਹਦੀ, ਛੜਿਆਂ ਦੇ ਟੱਟੂ ਤੇ ਟੱਪ ਚੜ੍ਹਦੀ, ਬੋਲੋ ਤਾਰਾ ਰਾਰਾ, ਓ ਬੋਲੋ ਤਾਰਾ ਰਾਰਾ, ਕੰਜਰੀ ਕਲੋਲ ਕਰਦੀ, ਬੋਲੋ ਤਾਰਾ ਰਾਰਾ, ਹਾਏ ਹਾਏ ਓ ਰੱਬਾ, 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 ਹਾਏ ਓ ਰੱਬਾ।
हम्म। अच्छा। मजे की बात यह है कि आपने इसमें अपने पसंदीदा गायकी के स्टाइल को इंक्लूड करके डिफरेंस वेरिएशन आया।
जी, मैंने इसमें क्या थोड़ा सा थोड़ा सा इसको बेस जो रखा वो अपना पुराना ही रखा क्लासिकल।
ब्यूटीफुल,
इंडिया में अगर कोई स्पीड जो दी है रिदम की, उसके लिए मैं बहुत खुश नसीब हूँ कि 160 की स्पीड में है हम लोग। जनरली लोग 95 में स्पीड में गाना बनाते हैं, थोड़ा बहुत आगे जाएँगे। जैसे कि आप ओ गोरे गोरे अब्बा के छोरे, ठीक है, ओ तुणुक तुणुक धुन तुणुक तुणुक धुन तुणुक तुणुक धुन दा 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 तुणुक तुणुक धुन तुणुक तुणुक धुन तुणुक ओ गोरे गोरे ओ बाके छोरे ओ कभी मेरी गली आया करो ओ गोरी गोरी ओ बाकी ओ दुनिया यारा रंग बरंगी ना है भैड़ी ना है चंगी, ओ सुन यारा बोले एक तारा मेहंदी दा यारा तुणुक तुणुक धुन तुणुक तुणुक धुन तुणुक तुणुक धुन दा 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 तुणुक तुणुक धुन जिया हो जिया हो जिया कुछ बोल दा।
ये 95 हाँ। ओहो, आप सांस कब लेते हैं?
तो वो हमारी स्पीड चल रही है, वो उस पर चलेगी।
हम्म। अच्छा, आप बताइए दिल्ली में आपको कैसा महसूस होता है जब आप परफॉर्म करते हैं?
सिर्फ दिल्ली ही ऐसी है जहाँ असल में कहना कोई दिल वाले लोग हैं और प्यार वाले लोग हैं, जो भूल जाते हैं कि हम कहाँ से आए हैं, उनको लगता है दिल्ली वाले हैं।
हम्म, दिल्ली वाले हैं।
तो वो दिल्ली में अच्छा, बहुत अच्छा लगता है परफॉर्म करना।
हम्म।
और यहाँ पे मुश्किल इसलिए कि यहाँ पे सारे रंग लोग जानते हैं, अवधी भी जानते हैं और आपको सूफी भी जानने वाले हैं, साउथ इंडियन भी है, राग भी जानते हैं।
हम्म।
इन लोगों को मनाना भी बहुत मुश्किल है, ये नहीं कि कोई भी आके गा के चला जाए।
क्योंकि उनको संगीत से पहचान है। जी, तो आपको कैसा लगता है जब आप उनके लिए गाते हैं? मजा आता है, एनर्जी कुछ खास मिलती है उनसे?
मुझे बहुत खुशी होती है। मुझे याद है कई स्टेडियम की हमने कुर्सियाँ तोड़ा दी हैं। हमने अब, अब श्री फोर्ट में जब शो करते तो हाथ जोड़ देते थे कि छोड़ दो, ऊपर से बालकनी नीचे कर दे, बंद कर दो आप।
अच्छा,
जहाँ भी गए हम लोग, हम लोगों ने हाथ जुड़ा दिए हैं और कभी भी शो खुद नहीं बंद किया।
यानी आप कंप्लीट एंटरटेनर है, जब तक आपको ऑडियंस खुश नहीं होती आप तो सुकून नहीं मिलता।
ऑडियंस को तो हम शुरू से, जब तक हम लोग अपना दिल नहीं भरता, हम लोग खुद ही गाते रहते हैं। हम लोग छोड़ो यार कोई सुन रहे हैं तो हट जाओ, हमको गाने दो। तो कई बार टाइम पूरा हो गया, पूरा यार मेरा गाना एक रह गया, वो करने दे पूरा, इसमें वो जोड़ो भी बहुत अच्छा लग रहा है।
अच्छा। ये तो बहुत यूनिक बात बताई आपने, मैंने और किसी परफॉर्मर के बारे में ये सुना नहीं है। अच्छा, आपने अपने एल्बम्स के अलावा बॉलीवुड में भी, हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में भी काफ़ी गाने दिए हैं, आपकी प्लेबैक सिंगिंग अब तो मतलब हिंदी फिल्मों में भी इतनी सुपरहिट हो गई है। इनमें से आपका कौन सा फेवरेट गाना है?
फेवरेट गाना, जैसे आपने कहा कि मुंबई में जाना है, मेरा बहुत शुरू से ये था कि मुझे अपने काम पे बहुत ध्यान देना है और भगवान पे हरदम ही, गुरु नानक महाराज पे, भगवान पे हरदम भरोसा रखना है और मुझे स्ट्रगल नहीं करनी। मैं बॉम्बे एक शो कर रहा था, मेरे दोस्त ने कहा कि यार आप फिल्मों में कब गाओगे? मैंने कहा गाऊंगा। बोले कब? मैंने कहा जब पाजी कहेंगे तो गाऊंगा। बोलते कहा धर्मेंद्र पाजी? मैं कहा नहीं। तो बोले कौन? मैं कहा बच्चन साहब। तो मेरे शक्ल के देखा यार ऐसी बातें मत किया कर, कौन हमें कहेगा गाने के लिए कि हमारे साथ करो।
हम्म।
एक महीने बाद मुझे बच्चन साहब का फ़ोन आया मेरे मोबाइल पे और उन्होंने कहा कि हेलो। मैंने कहा हेलो, कि मैं अमिताभ बच्चन बोल रहा हूँ। जब उन्होंने कहा मैं अमिताभ बच्चन बोल रहा हूँ तो मुझे थोड़ा सा हल्का सा चक्कर आ गया, क्योंकि इतनी बड़ी आवाज़ और उनके तो सारी दुनिया फ़ैन है, हम तो बचपन से देखा ही उनको, अभी भी उनके बहुत फ़ैन हैं, उनके एक झलक देखने के लिए रहता मन।
हम्म। बिल्कुल।
मैं बच्चन अमिताभ बच्चन बोल रहा हूँ। मैं क्या बोलिए पाजी, मैं आपके साथ काम करना चाहता हूँ, क्या आप मेरे साथ काम करेंगे?
क्या बात है।
सो, मैंने कहा कि भाजी कभी भी किसी को, मुझे भी चक्कर आ रहे हैं, किसी को फ्यूचर में कभी डायरेक्ट फ़ोन मत करना कि मैं बोल रहा हूँ हार्ट अटैक हो सकता है, मुझे अभी ज़मीन हिल रही है। तो बहुत ज़ोर से वो हंसे, होते नहीं नहीं मैं आपके साथ काम करना चाहता हूँ, जैसी आपकी मर्जी होगी, जैसा आप करना चाहें मैं आपके साथ करना चाहता हूँ।
तो आपने अपना फ़िल्म इंडस्ट्री का पहला गाना अमिताभ बच्चन के लिए गाया और ये गाना हम बिना सुने आपको कैसे जाने
ना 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 रे। ओ मस्ती भरी रात है, हो सोनी कुड़ियों का भी साथ है, जीने का ले ले मजा, के डरने की क्या बात है। ना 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 रे ना रे ना रे ना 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 रे ना रे ना, ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਰਹੋਗੇ ਤੇ ਐਸ਼ ਕਰੋਗੇ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਸਾਰੇ ਮਜ਼ੇ ਕੈਸ਼ ਕਰੋਗੇ, ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੈ ਹੈ ਸਾਡੇ ਨਾਲ। सो वो शुरुआत रही और तब से जी बहुत गाना
और क्या मतलब तो सुपर हिट हो गया था ये गाना। अब तो आपने प्लेबैक भी कर लिया, लेकिन जब आप प्लेबैक करते हैं और जब आप लाइव परफॉर्मेंसेस देते हैं, आपको ज़्यादा मज़ा किसमें आता है, प्लेबैक में या लाइव में?
जी। मुझे प्लेबैक में भी बहुत अच्छा लगता है और अलग अलग एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश करते हैं। और मैं जब भी जाता हूँ तो तकरीबन जो उनका गाना होता है तो जो उनका एक एक बनाया होता है उसको तकरीबन चेंज कर देता हूँ।
आप उसकी काया पलट करके आ जाते
तो कहाँ पलट जैसे कि ए आर रहमान साहब का फ़ोन था कि रंग दे बसंती गाना, तो मैं गाने चला गया और गाना गाने के बाद मैंने कहा कि एक लाइन और रख लो, अच्छी लगी रखना, नहीं रखना मत रखो।
हैं। जी, वो कौन सी लाइन थी?
और टिंगलिंग डिंग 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 टिंगलिंग डिंग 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 डिंग।
हाँ, ये आपकी लाइन थी। अच्छा, हमारी जो शो है ये दिल्ली के बारे में है, हमारे देश की दिल्ली, तो उस पर ये रंग दे बसंती वाला गाना तो आपको गाना ही पड़ेगा हमारे लिए।
ओ सपने रंग दे अपने रंग दे, खुशियां रंग दे, गम भी रंग दे, बचपन रंग दे, जोबन रंग दे, रंग रेज मेरे सब कुछ रंग दे, मोहे मोहे तू रंग दे बसंती यारा, मोहे तू रंग दे बसंती।
जैसे ओहो हो। Daler जी, हम सभी को पता है कि दिल्ली जो है ये दुनिया की सबसे हरी भरी राजधानियों में से एक है। दिल्ली को सुंदर और हरा भरा रखने में आपका भी बहुत बड़ा योगदान है और ये बहुत कम लोग जानते हैं, लेकिन हम चाहेंगे कि आप हमें बताएं कि आप इसके प्रति कैसे फील करते हैं और आप क्या-क्या करते हैं इसको ऐसा रखने के लिए।
जी thank you, शुक्रिया। बहुत पुरानी बात है, बारह तेरह साल पीछे चले जाए हम लोग। तो जब भी मैं शो करके जब मैं वापस आता था, मुझे लगता था कि मैं किसी गांव में आ गया हूँ। और फिर बहुत दुख होता था कि दिल्ली हमारे देश की राजधानी है। जब मैं यूएसए से आया था तो कभी कोई अगर ट्रक जा रहा है या बस जा रही है तो मैं फटाफट दौड़ दौड़ के रुमाल रख के साइड पे भागता था। तो लोग देखते थे कि क्या कोई ये क्या ड्रामे हो रहे हैं या हमारे कोई रिश्तेदार क्या कर रहे हो। तो मुझे लगता है यार आपको पता नहीं है कितना धुआं है, कितनी डस्ट है, क्या बुरा हाल है जगह का। तो सब बहुत मजाक भी उड़ाए, पर मुझे बहुत दुख होता था कि किस तरह ये बहुत खूबसूरत हो। तब मैंने बीड़ा उठाया कि उन डेढ़ सालों में मैंने अपने सारे बड़े बड़े कई जगह मेरे शोज़ होते थे उसको नज़रअंदाज करके मैं साठ हज़ार स्कूल के बच्चों को मिला था।
My God,
school में जाता था सुबह, खूब गर्मी खूब पसीना चल रहा है, लेकिन उनके साथ पौधे लगा रहा हूँ, कर रहा हूँ कि पौधे भी मैं आपको दूंगा, आपसे मुझे नहीं चाहिए। मैंने ग्रीन ड्राइव मैंने खुद ही खूब सारे पौधे लिए।
ये आपने Daler Mehndi green drive के तहत, तो आपने खुद ही से शुरू किया।
क्या जब तक आप जागरूक नहीं होंगे, आप लोगों को नहीं कहेंगे, अब सरकार कहाँ तक आपको जागरूक करती जाएगी?
हम्म। हम्म।
अपने तो बहुत कुछ कर रही है, पर हम, मेरा ये मोटिव था कि मुझे देख के, कि लोग मुझे प्यार करते हैं, तो मुझे देख के अगर सौ में से दस लोगों का ही मन बनता है तो बहुत चेंजेस आएगा।
तो वो भी काफ़ी है जी। इनफैक्ट मैं दिल्ली वालों को बताना चाहूँगी कि अब दिल्ली का 20% एरिया जो है वो ग्रीन कवर के अंदर है। 40 सिटी फॉरेस्ट डेवलप किए जा चुके हैं और यहाँ 2000 से भी ज़्यादा इको क्लब्स हैं जो वातावरण के संरक्षण के लिए काम कर रहे हैं। ये बहुत अच्छी बात है और इसमें आपका भी योगदान है, ये हमें बहुत खुशी हो रही है अपने ऑडियंस को बता के।
जी।
इनफैक्ट दिल्ली को हरा भरा करने के लिए दिल्ली सरकार ने भी बच्चों में जागरूकता बढ़ाई है। In fact city plants a million trees programme जो है उसमें भी आपका बहुत बड़ा हाथ है, तो इसके बारे में हमारे दर्शकों को ज़रूर बताइए।
बस यही था कि किसी तरीके से दिल्ली ऐसी हो कि जो आए वो बस दिल्ली को देख के दिल्ली का हो जाए। मैं तो बहुत प्यार करता हूँ मैम को, शीला दीक्षित जी को। जब भी मैं उनको देखता हूँ तो एक अलग सी खुशी और एनर्जी एनर्जी मिलती कि हाँ है कोई अपना है कोई।
कॉन्फिडेंस आ जाता हम्म।
जब कमांड संभाली उन्होंने, उसके बाद पासा पलट गया, इतना खूबसूरत हो गया दिल्ली। पोल्यूशन जो मैं भागता था इधर उधर, वो ढूंढना पड़ता है पोल्यूशन है कहाँ पे।
क्या बात।
रूल्स रेगुलेशन इतने कमाल हो गए, सीएनजी इतनी कमाल, और ग्रीनरी। अब एयरपोर्ट की तरफ जाओ तो लगता है कि यार एयरपोर्ट के अंदर मत जाओ, बाहर ही घूमते रहो।
इनफैक्ट हम सीएनजी की बात कर रहे थे तो दुनिया में जो सीएनजी पे चलने वाला सबसे बड़ा पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम है वो भी दिल्ली का ही है।
जी।
वेल, मैं आपको बताना चाहूँगी कि you know आजकल देश भर में जो you know जीव जंतु हैं वो लुप्त होने के खतरे में है, एक्सटिंक्शन के डेंजर में है।
जी जी जी
और आप जैसे एनवायरनमेंट लवर जो हैं, आप हर चीज़ का मतलब पर्यावरण का इतना ख्याल रखते हैं, तो ये तो बहुत दुख की बात है कि यहाँ पर इतने जीव जंतु हैं जो बिल्कुल लुप्त होने के डेंजर में हैं।
जी जी। काफ़ी लुप्त होने के डेंजर में थे न, कई चिड़िया तो गायब ही हो गई थी, बिल्कुल बिल्कुल गायब हो गई थी।
बिल्कुल, ये कुछ हाँ।
हम लोग आग से तीन साल की पहले तक की हम लोग जब देखें बातें तो नज़र नहीं आती थी। हम कहते यार ये चिड़िया कहाँ गई, कहाँ गई, नज़र ही नहीं आती थी। और लेकिन हाल का अगर आपको मैं आज का दिन का बताऊं तो आपको सारे बर्ड्स यहाँ मिलेंगे।
हम्म।
और ये नहीं कि आपको किसी स्पेशल पार्क में जाना पड़ेगा। अगर आप किसी भी साइड पे रहते हैं तो आपको जहाँ भी आप थोड़ा ग्रीनरी के पास रह रहे हैं तो आपको सारे बर्ड मिलेंगे, जिसमें आपको किंगफिशर नज़र आएगा अलग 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 कलर का, जो पहले सपना हो गए थे। और बहुत बहुत कमाल के,
जी बिल्कुल। और अब गुरैया को तो स्टेट बर्ड का दर्जा दे दे दिया गया है, स्पैरो यानी गुरैया बर्ड को।
ये बहुत खुशी की बात, बहुत बहुत खुशी की बात है। इसका यही कहना मैं अपना बोलना चाह रहा हूँ कि अब दिल्ली बहुत बहुत खूबसूरत और अच्छी होती जा रही है और इसमें सारे जो लोग, इसमें सरकार है और भी जो लोग जुड़े हैं, उनका भी मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ।
जी।
और फिर जो यहाँ की जनता है, मैं उनका भी बहुत शुक्रगुजार हूँ कि वो भी धीरे धीरे जागरूक हो रहे हैं और अच्छा लग रहा है।
और मदद कर रहे हैं सरकार की इसको मेंटेन करने में।
जी जी
In fact art and culture को और बढ़ावा देने के लिए ओपन एयर वेन्यूज दिल्ली में बहुत सारे हैं।
जी जी जी,
I think बाकी शहरों के मुकाबले में दिल्ली में परफॉर्मर्स के लिए ओपन एयर वेन्यूज बहुत है।
बहुत बहुत है।
आप वहाँ परफॉर्म करते होंगे आपका?
मैंने मैं तीन, मुझे तीन चार जगह परफॉर्म करने का मौका मिला। एक तो एक बार मुझे कनॉट प्लेस में मिला और एक बार ली मेरिडियन के सामने वेन्यू, उसका नाम मैं भूल चुका हूँ, लेकिन कमाल ही वेन्यू है वो।
हम्म। हम्म। जी।
आप मतलब लगता है कि आप किसी पुराने टाइम में बैठे हैं किसी बादशाह के यहाँ और आप अपनी मर्जी की स्टेज ऊपर है और नीचे ऑडियंस आराम से बैठी हुई है।
हम्म।
कभी आ, माहौल है।
मतलब उसका माहौल ही अलग हो जाता है जब।
फिर उसमें देखिए, उसमें चार चाँद तब लगते हैं कि जनरली आप कई सिटीज़ में या स्टेट्स में प्रोग्राम करने जाते हैं तो जो वहाँ के मेन लोग होते हैं वो नदारत, वो गायब होते हैं। यहाँ तो तकरीबन हंड्रेड टेन परसेंट मैम सामने बैठी होती, कोई शो हो रहा है, कोई कल्चर की बात हो रही है तो वो सामने बैठ के अपना पूरा टाइम देती हैं। तो इसकी सारी चीज़ें तभी अच्छी होती जब सारे लोग मिलके उस चीज़ को परवान चढ़ाएं।
तो जब एंटरटेनमेंट की बात चली रही है तो मैं अपने दर्शकों को बताना चाहूँगी कि रोज़ यहाँ पर अट्ठानवे हज़ार लोग दिल्ली के थिएटर्स में पिक्चरें देखते हैं और यहाँ करीब 130 सिंगल स्क्रीन्स और 25 मल्टी स्क्रीन थिएटर्स हैं जहाँ पर आ, कुल मिला के कुछ 500 से भी ज़्यादा शोज दिखाए जाते हैं। दिल्ली में अगर आपको मौज मस्ती करनी हो तो आप कहाँ जाते हैं?
जी,
मतलब कहाँ पर आपको माहौल ठीक लगता है मौज मस्ती करने के लिए?
दिल्ली हर जगह अगर आपने खाना खाना है तो जामा मस्जिद चले जाइए, अगर आपने नॉन वेज खाना है तो करीम के यहाँ आप चले जाएं जामा मस्जिद में, और पराठे वाली गली, ये सब बड़ी मशहूर जगह है जहाँ हम लोग जाते रहते हैं।
बिल्कुल।
और दिल्ली की चाट भी कभी कभी बहुत सारा आलू फ्राई खाता हूँ या गोलगप्पे जाके खा लेता हूँ।
और दिल्ली की चाट, उसका तो क्या कहना। हम्म।
तो दिल्ली में बहुत सारी ऐसी जगह है कि आप जिस भी कोने में चले जाइए, ईस्ट वेस्ट, हर जगह बहुत बहुत कमाल खाना है और मज़ेदार खाना है।
जी। जी। कहते हैं दिल्ली दिल वालों से भरी हुई है।
जी,
ये बताइए कि दिल्ली वालों के बारे में या दिल्ली के बारे में आपको सबसे ज्यादा क्या पसंद है और सबसे ज्यादा नापसंद क्या है?
नापसंद यही रहता है कि थोड़ा सा सफाई की तरफ जो लोग हैं वो ज़रा जागरूक और होने चाहिए।
हम्म।
और मुझे लगता है कि आपको बहुत सारे वॉशरूम आपको होने चाहिए मेन मेन जगह के ऊपर, जैसे करोल बाग में अगर आप भीड़ में घुस गए हैं या कभी आप लाजपत नगर टाइप की जगह पे चले गए हैं, कहीं भी भीड़ भाड़ इलाके में, तो मुझे लगता है कि वहाँ पे वॉशरूम जो है बहुत ज़्यादा पब्लिक पब्लिक टॉयलेट बहुत ज़्यादा तादाद में होने चाहिए और वो भी हो जाएंगे, छोटी सी बात है।
हम्म। पब्लिक टॉयलेट्स। हम्म। बिल्कुल।
और दूसरा है कि सफाई की तरफ अभी भी कई अंदर अंदरून ऐसी जगह हैं जहाँ पे लोगों को जागरूक बहुत करना पड़ेगा।
हम्म, अच्छा तो
और पसंद जो है वो मुझे सबसे ज़्यादा दिल्ली की जो शान है, जिसकी वजह से आज हम सारे हिंदुस्तान में हम लोग बहुत खुशी से घूम रहे हैं, अपनी मस्ती से घूम रहे हैं, वो है गुरुद्वारा सीसगंज। और फिर मुझे बंगला साहब बहुत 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 अच्छा लगता है दिल्ली।
हम्म Daler साहब, अब दिल्ली वालों के लिए आप अपना कुछ पैगाम दीजिए और उनसे कुछ दरख्वास्त करनी हो तो यही मौका है।
बस मेरा दिल्ली वालों से यही गुजारिश है कि आपका शहर है, इसको आप बहुत बहुत अच्छा बनाएं और कोशिश करें कि नशों से बहुत बहुत दूर रहें। और जहाँ कोई ऐसी बात हो कि जहाँ लोग के दिलों में कोई फ़र्क डाल रहा हो, कुछ आपको ऐसा मैसेज दे रहा हो, उससे आप बचें और उससे दूर रहें।
जी, एक और बात बताइए, आपने पिछले कुछ सालों में दिल्ली में क्या क्या बदलाव देखे हैं?
लोगों का रहन सहन बहुत बहुत ऊंचा, बहुत अच्छा हो गया। पहले बहुत तकलीफ़ होती थी बसेस में, लोग, मैं लोगों को देखता था तो कई बारी आंसू मेरे निकलते थे गाड़ी में बैठ के कि यार कोई हाल ही नहीं है लोगों का, इतना मतलब ज़्यादा बुरा हाल है, गर्मी इतनी है, लोग बेचारे चढ़े जा रहे हैं बस पे, चलते जा रहे हैं। पर अब तो दिल्ली की शान ही है, मेट्रो है, एसी बसें हैं और बहुत खूबसूरत बसें हैं।
मेट्रो है
मेट्रो ने तो बहुत बहुत कमाल कर दिया है। और भी दिल्ली दिल्ली जैसी सड़कें नहीं मिलेंगी अब कहीं पे भी, बहुत बहुत कमाल हैं।
कहीं
और रूल्स एंड रेगुलेशन में भी बहुत बहुत मज़ा आता है। और इनफैक्ट मुझे ये बात कहनी नहीं चाहिए कि मैं गाड़ी चला रहा था और मैंने एक रेड लाइट जंप कर दी, तो मुझे फटाफट रोका गया, ट्रैफिक पुलिस, रुकिए। मुझे यह था कि जो भी इसकी सज़ा है वो आप चालान काट लेना ना।
हम्म।
तो मैंने कुछ नहीं था, मैं शीशा उतारा, मैंने उनको हज़ार रुपया निकाल के पकड़ाया और मैं शीशा बंद कर जाने तो मेरा हाथ पकड़ लेना, क्या कर रहे हैं आप? उसने मुझे पहचाना नहीं कौन, क्या कर रहे हैं आप? बोलता है आपका दिमाग ख़राब है सर। अब मुझे और गुस्सा बढ़ता है, बोलता है इतना पैसे नहीं देते कभी भी, आप हज़ार रुपया दे रहे हैं, चालान के तो इतने ही बनते हैं। मैंने कहा मेरे पास चेंज नहीं है। पर फिर मेरा मेरे साथ में दो लोग बैठे थे, मैंने कहा देख यार
ईमानदारी देखो,
ईमानदारी देखो, मुझे नहीं पहचान रहा है और वो चाहता तो पैसे रख के चलो निकलो, वो कहता नहीं ऐसे पैसे नहीं ख़राब करते, अपना पैसा <laughs> लेके जाओ, इतना समझा रहा है। मैंने कहा मैं बाद में ले लूँगा। तो रूल्स एंड रेगुलेशन के हिसाब से भी बहुत प्यार से पेश आते हैं, बहुत अच्छी बातें करते हैं और कोई मुझे कमी अब लगती नहीं है किसी भी चीज़ में।
तो ये बात आपके दिल को छू गई, ये वाली जो ईमानदारी की बात थी।
जी, वरना लोग ईमानदारी की बात।
चलिए, हमें बहुत मज़ा आपसे बात करके। ये बताइए, जाते जाते हमारे लिए आप कौन सा गीत सुनाने वाले हैं? मैं बताऊं?
जी।
दर्दी रब रब कर दिया।
ओके।
<laughs>
ਮੈਂ ਡਰਦੀ ਰੱਬ ਰੱਬ ਕਰਦੀ ਵੇ, ਮੈਂ ਡਰਦੀ ਰੱਬ ਰੱਬ, ਮੈਂ ਡਰਦੀ ਰੱਬ ਰੱਬ ਕਰਦੀ ਕਹਿ ਲੋਕੀ ਕਹਿਣ ਛੁਈ ਮੁਈ ਛੁਈ ਮੁਈ ਛੁਈ ਮੁਈ। ਹੋ ਅੱਖ ਮਸਤਾਨੀ ਤੇਰੀ ਚੜਦੀ ਜਵਾਨੀ ਲੋਕੀ ਕਹਿਣ ਤੈਨੂੰ ਨੈਣ ਮਿਲਾ। ਹਾ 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 ਹਾ। ਮੈਂ ਡਰਦੀ ਰੱਬ ਰੱਬ ਕਰਦੀ ਵੇ ਮੈਂ ਡਰਦੀ ਰੱਬ ਰੱਬ।
क्या बात है, आपके गाने की तरह आपकी इंटरव्यू और हमारी बातचीत भी 165 की स्पीड पे हुई है।
Thank you
Thank you so much.
thank you thank you Dilli Dil Se. मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आज मेरी दिल्ली के साथ हम लोग बहुत सारी बातें शेयर कराई आपने और Mini Mathur जी बहुत बहुत अच्छा लगा और मुझे उम्मीद नहीं थी कि इतना अच्छा इतनी अच्छी बातें इतना अच्छा इंटरव्यू होगा। शुक्रिया आपकी बदौलत Dilli Dil Se और अच्छी हो गई है।
बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you thank you.
Daler जी के गाने तो हर महफिल में चार चाँद लगा ही देते हैं। साथ ही हमने आज ये भी जान लिया कि उनके प्यार ने कितनी जिंदगियों को और भी संवार दिया है। Dilli Dil Se आपको सलाम करती है। हमसे बात करने के लिए एक बार फिर से बहुत बहुत शुक्रिया। और Mini Mathur और Dilli Dil Se की तरफ से आप सबको अलविदा।
Delhi's my home, this is where I belong. Delhi's my home, this is where I belong. Delhi's my home, this is where I belong. Delhi's my home. सारे रंग हैं, सारे संग हैं, छोटी छोटी गलियों में ऊँची पतंग है। सारे रंग हैं, सारे संग हैं, छोटी छोटी गलियों में ऊँची पतंग है। हौसले हम में कुछ कर दिखाने के, रोके ना रुके हम, रोके ना रुके हम, सलामत रहे तू रोशन रहे, है सबकी दुआ दिल्ली।